Hello everyone, Welcome to my channel काफी important topic पे आज बात करूँगा आप वीडियो को अंतक देखें थाई कैनाल प्रोजेक्ट पे बात करूँगा इस कैनाल के बनते ही इंडियन ओसेन रीजन में बहुत बड़ा चैन आ सकता है चाइना इसे क्यों बनाना चाहता है क्या है थाईनेंड गवर्मेंट का रिस्पॉंस और उसके साथ भारत ने पहले से क्या कर रखा है बड़ी तयारी सब जानने को मिलेगा इस वीडियो में भारत के तयारी से पहले थाई कैनाल के बारे में थोड़ा जान लेते हैं इसे क्रा कैनाल के नाम से भी जाना जाता है क्रा कैनाल गल्फ ऑफ थाईलेंड को अंडमान सी से जोड़ेगा यह क्रा इस्तमस जो की साउधन थाईलेंड में पड़ता है और इसकी चौडाई करीब 45 किलोमीटर है उससे होगे गुजरेगा चीन चाहता है वो अपने मेरिटाइम सिल्क रोट के तहद इसे बनाए और इसको फंडिंग करे देखो इसका बहुत ही जादा फायदा होगा ट्रेड में करीब 1200 किलोमीटर दूरी कम सफर करना होगा अगर सिप्स मलाका इस्ट्रेट के बजाए इस रूट से होके जाए तो आप समझो तो कितना समय और कितने पैसे की बचत हो सकता है मलाका इस्ट्रेट दुनिया का सबसे बीजी मैरिटाइम रूट है जिससे होके करीब टोटल ट्रेड का 30% पास होता है और यह अनुमान है कि आने वाले 10 से 15 सालों में इतने सिप्स पास होने लहेंगे कि मलाका इस्ट्रेट पूरे तरह से चौक हो सकता है व्यापारिक दृष्टी कौन से इस कैनाल का बहुत जादा महत्तु है चीन के लिए यह कैनाल एक लाइफ लाइन के तरह है क्यूंकि 80% चीन का जो ओयल इंपोर्ट होता है वह मलाका इस्ट्र को स्प्लाइशन में भारत या अमेरिका मलाका इस्ट्रेट को आसानी से बंद कर सकता है क्यूंकि मलाका इस्ट्रेट पे सिंगापूर और मलेसिया का जादा करूल है और इन दोनों देशों के लिए भारत और अमेरिका जादा एहम है। आप खुँच सोचो अगर इंडियन को सप्लाइ होने वाले ओयल को भी रोक दिया जा सकता है चीन इसलिए क्राक कैनाल बनाने के लिए थाइलेंड गवर्मेंट पे प्रिशर डाल रहा है अगर आप देखो तो इस कैनाल का खर्ज करीब 25 से 30 बिलियन डॉलर आने का अनुमान है इस कैनाल के पास से चीन अराम से अ भारत के सिक्योरिटी के लिए कितना बड़ा खत्रा है क्यूकि अंडमान निकोवार आइलेंड भारत का ब्रहमास्त्र है इंडियन ओशन में थाइलेंड के साथ दिक्कत यह है कि वह पूरे तरह से चीन के उपर विश्वास नहीं कर सकता क्यूकि चीन जैसे साउध चाइना पे ही ना कंट्रोल जमाले और उसके साथ Thailand को यह भी डर है क्यूंकि जब ये Canal Pass होगा तो ये Thailand को दो पार्ट में Divide करेगा तो एक पार्ट जो इससे कट जायेगा वही Thailand के लिए सबसे ज् высně ज्यादा नहीं है कि वहां पे चीन का कई सारा पोर्ट से आज इंडियन ओशन में भारत को पूरे तरह से नेवी को तैयार रखना होगा। हिंदुस्तान टाइम्स में छपे रिपोर्ट के हवाले से भारत एर स्टिप को अपगरेड करेगा आइनेस को हासाबे जो सिबपूर नौर्थ अर्णमान में है उसके साथ केम्प बेल स्टिप जो नीकोवार में है उसको फूल फ्लेज्ट फाइटर बेस बना देगा वहीं ल अलाका श्ट्रेट तक और अरेबियन सी से होके गल्फ आफ एडन तक पूरा कंट्रोल इंडियन नेवी के पास हो आने वाले समय में यह दोनों आइलेंड एक एरक्राफ्ट केरियर की तरह काम करेगा ताकि चीन को मसल के रख दिया जाए अगर वो कोई हिमाकत किया तो